हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, SSC ने 6 अगस्त 2021 को बैक टू बैक दो नोटिस जारी किया है, जिसमें से पहला नोटिस 2021 के September और October महीने में जितने भी एग्ज़ाम और स्किल टेस्ट होने वाला है उसके शेड्यूल से संबंधित है, और दूसरा notice sub inspector in Delhi police, CAPFS and assistant sub inspector in CISF examination 2019 के पेपर टू का टेंटेटिव आंसर की और इसके साथ साथ कैंडिडेट्स रिस्पॉन्स शीट से संबंधित है। तो आइए इन दोनों नोटिस को एक एक करके देखते हैं। तो आइए पहले इस नोटिस को देखते हैं। इस नोटिस में सबसे पहले दिया है कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2019, यानी कि SSC सीजीएल के स्किल टेस्ट के बारे में दिया हुआ है, जो कि 15 September 2021 और 16 September 2021 को होने वाला है। इस नोटिस के डिटेल इन्फॉर्मेशन का वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में मिल जाएगा। उस वीडियो में इस नोटिस का जानकारी पूरे डिटेल्स में step by step दिया हुआ है। इसके बाद इस नोटिस में junior engineering, civil, mechanical, electrical and quantity surveying and contracts examination 2020 के बारे में दिया हुआ है, यानी कि SSC JE के बारे में दिया हुआ है। इसके पेपर टू का एग्जाम 26 September 2021 को होने वाला है। इसके बाद इस नोटिस में multitasking non technical staff examination 2020 के बारे में दिया हुआ है, यानी कि SSC MTS के बारे में दिया हुआ है। इसके पेपर वन का एग्जाम 5 October 2021 से 20 October 2021 के बीच होने वाला है। इसके बाद इस नोटिस में stenographer grade C and D examination 2019 के बारे में दिया हुआ है और इसका स्किल टेस्ट 21 October 2021 और 22 October 2021 को होने वाला है। इस नोटिस में बस इतना ही है। अब आइए अगले नोटिस को देखते हैं। ये है SSC का दूसरा नोटिस, जिसमें SI in Delhi police, CAPFS and ASI in CISF examination 2019 का कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन पेपर टू, जो कि 26 जुलाई 2021 को देश के अलग अलग सेंटर में हुआ था, इसी के बारे में जानकारी दी गई है। इस नोटिस में आगे ये कहा गया है कि कैंडिडेट्स रिस्पॉन्स शीट के साथ टेंटेटिव आंसर की का लिंक अवेलेबल कर दिया गया है और वो लिंक इस नोटिस के नीचे दिया हुआ है। कैंडिडेट्स उस लिंक को क्लिक करके अपना एग्जामिनेशन रोल नंबर और पासवर्ड देके लॉगिन कर सकते हैं। अगर कोई कैंडिडेट इस आंसर की से संतुष्ट नहीं है, वो रिप्रेजेंटेशन करवाना चाहते हैं, तो 6 अगस्त 2021 के शाम 6 बजे से लेकर 9 अगस्त 2021 के शाम 6 बजे तक सभी क्वेश्चंस आंसर के लिए सौ रुपये का पेमेंट करके ऑनलाइन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। 9 अगस्त 2021 के शाम 6 बजे के बाद कोई भी रिप्रेजेंटेशन रिसीव नहीं किया जाएगा। इसके बाद इस नोटिस में ये कहा गया है कि अगर कोई कैंडिडेट अपना रिस्पॉन्स शीट का प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो वे ले सकते हैं, क्योंकि ऊपर दिए हुए टाइम लिमिट के बाद ये SSC के साइट से हटा दिए जाएंगे।
इसके बाद इस नोटिस में Response sheet, Tentative Answer key और रिप्रेजेंटेशन सबमिट करने का लिंक दिया हुआ है। ये लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आप चाहो तो इस नोटिस पर जाकर या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। धन्यवाद।